जय हिंद दोस्तों, एसएससी कांस्टेबल जीडी भर्ती को लेकर बहुत बड़ी अपडेट है। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं एसएससी का ये ऑफिशियली साइट है और यहाँ पे आज के डेट में 20 मार्च 2023 को बहुत बड़ी अपडेट SSC GD को लेकर यहाँ पे रिलीज किया गया है। आप सभी को बता दें, फिर से जो है एसएससी कांस्टेबल जीडी के अंतर्गत फिर से जो है आपका वैकेंसी की संख्या बढ़ा दिया गया है, यानी कि अब जो आपका वैकेंसी है पचास हज़ार प्लस कर दिया गया है। पहले आप सभी को पता है ऑलरेडी तीन बार जो है आपका वैकेंसी की संख्या जो है इंक्रीज किया गया है। पहले आपका चौबीस हज़ार आया था, उसके बाद आपका चालीस हज़ार के आसपास हुआ, उसके बाद छियालीस हज़ार और फिर अब जो है पचास हज़ार, यानी कि चौथा बार यहाँ पे वैकेंसी की संख्या आपका बढ़ाया गया है और उसी को लेकर यहाँ पे नोटिस रिलीज किया गया है। तो चलिए इस नोटिस को डाउनलोड करते हैं और ये आपके लिए काफ़ी गुड न्यूज है क्योंकि पोस्ट की संख्या जो है अब आपका काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। एक समय था जब इसमें आपका चौबीस हज़ार ही पोस्ट था, लेकिन अब जो है यहाँ पे पचास हज़ार कर दिया गया है। तो state wise यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट की संख्या आपको देखने को मिल जाएंगे जो बढ़ाया गया है और कौन से जो है डिपार्टमेंट के अंतर्गत कितना वैकेंसी बढ़ा है उसका भी डिटेल्स। चलिए यहाँ पे सबसे पहले देख लीजिए जो है टोटल कितना वैकेंसी आपका अब हुआ है। तो यहाँ पर देख सकते हैं टोटल जो आपका वैकेंसी है पचास हज़ार एक सौ सतासी। दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा मात्रा होता है, पचास हज़ार एक सौ सतासी आपका भर्ती हो गया है। जब नोटिफिकेशन आया था तो उस समय मात्र चौबीस हज़ार भर्ती था, लेकिन उसके बाद आपका भर्ती की संख्या दो बार और बढ़ाया गया और ये चौथा बार जो है आपका वैकेंसी की संख्या बढ़कर पचास हज़ार एक सौ सतासी किया गया है। तो आपके लिए ये गुड न्यूज़ है क्योंकि वैकेंसी की संख्या फिर से बढ़ा है। और यहाँ पर देख लीजिए कौन से जो है फोर्स के अंतर्गत कितना भर्ती हुआ है। तो बीएसएफ की बात करें तो बीएसएफ में आपका टोटल इक्कीस हज़ार बावन जो भर्ती है, जो कि सबसे ज़्यादा बीएसएफ के अंतर्गत है। सीआईएसएफ की बात करें तो सीआईएसएफ के अंतर्गत टोटल जो है आपका यहाँ पर देख सकते हैं छः हज़ार साठ है। जब आपका ये भर्ती आया था उस समय मात्र सौ ही पोस्ट था सीआईएसएफ में, लेकिन अब आप सभी देख सकते हैं सौ पोस्ट से एक यहाँ पे छः हज़ार साठ जो है आपका पोस्ट हो गया है। तो काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पे सीआईएसएफ में पोस्ट बढ़ा है और काफ़ी सारे स्टूडेंट सीआईएसएफ में पोस्ट कम रहने के कारण फॉर्म अप्लाई करते समय फर्स्ट प्रीफरेंस या सेकेंड प्रीफरेंस नहीं दिए थे, लेकिन अब यहाँ पे पोस्ट की संख्या इसमें सबसे ज़्यादा बढ़ाया गया है। इसके अलावा सीआरपीएफ में टोटल की बात करें तो ग्यारह हज़ार एक सौ उनहत्तर है और यहाँ पे एसएसबी की बात करें तो यहाँ पे बाईस सौ चौहत्तर है। आईटीबीपी की बात करें तो आईटीबीपी में छप्पन सौ बयालीस है। असम राइफल्स की यहाँ पर देखेंगे छत्तीस सौ एक है। एसएसएफ में दो सौ चौदह है और यहाँ पे देखेंगे एनसीबी आपका जो पोस्ट है इसके अंतर्गत एक सौ पचहत्तर। और यहाँ पे मेल का भी देख सकते हैं, मेल के अंतर्गत कितना टोटल है और फीमेल के अंतर्गत टोटल कितना है और टो, ग्रांड टोटल यहाँ पे इसके बारे में दिया गया है। तो वैकेंसी की संख्या आपका काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है, पचास हज़ार एक सौ सतासी है। जिस भी कैंडिडेट का एग्जाम अच्छा गया है वैसे कैंडिडेट के लिए ये गुड न्यूज़ है और जिस कैंडिडेट का एग्जाम अच्छा नहीं गया है वैसे कैंडिडेट के लिए तो फिर आप सभी समझ ही सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो है आपका नोटिस है और यहाँ पर देखेंगे कौन से स्टेट में कितना जो है वैकेंसी बढ़ा है उसका डिटेल्स इसमें देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये काफ़ी लंबा नोटिस है, सात पेज का नोटिस है। तो यहाँ पे यहाँ पे जो है आप सभी देख सकते हैं आपका कैटेगरी वाइज जो है वैकेंसी का डिटेल्स देखने को मिल जाएंगे। कौन से स्टेट में बीएसएफ के अंतर्गत, सीआईएसएफ के अंतर्गत, सीआरपीएफ के अंतर्गत, स्टेट वाइज जो है नक्सल एरिया में कितना है, जनरल एरिया में कितना है और बॉर्डर एरिया में कितना है, उसका डिटेल्स दिया गया है। तो इसकी जानकारी आप सभी को नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे। फिलहाल आप सभी समझ जाइए कि आपकी वैकेंसी की संख्या बढ़ गया है और इसका रिजल्ट बहुत जल्द आने वाला है, तो फिजिकल की भी तैयारी आप सभी शुरू कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।